लेस के दो टुकड़े लिए हैं, दोनों को इस तरह सेट करके रखना है एक दूसरे के ऊपर। अब नीडल में डबल धागा ले लेंगे और यहाँ पर छोटे छोटे स्टिचेस लगाते जाना है। पूरी लेस हमें छोटे छोटे स्टिच लगा के कवर कर देनी है। तो ये स्टिच लगने के बाद यहाँ से इस धागे को खींच देना है। ये फ्लावर शेप में आ गया है। अब यहाँ पर टाइटली यहाँ पर दो तीन नोट लगा के इसे सेट कर लेना है और यहाँ पर सारा स्टिच लगा के रेडी करना है इसे। और यहाँ पर नोट लगा के एक्स्ट्रा धागा कट कर लेना है। यहाँ एक बटन लगा देंगे तो ये हमारा एक फ्लावर बन गया है। लेस के छोटे से टुकड़े से बनाएँगे एक लटकन। यहाँ पर डोरी रखनी है सेंटर में और लेस को ऐसे फोल्ड करना है। अब डोरी यहाँ पर रखी है, यहाँ पर सिलाई लगानी है तो सिलाई हम मशीन से भी लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं हाथ से लगा रही हूँ। तीन चार बार इसे पक्का कर लेना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है कॉर्नर तक। और सिलाई लगने के बाद यहाँ पर टाइट कर लेना है दो तीन नोट लगा के। ये सिलाई लग गई है। अब यहाँ से सिलाई के जो एक्स्ट्रा है उसे कट कर लेना है। इस तरह से सीधा करेंगे लटकन को। तो ये देखिए हमारी एक प्यारी सी लटकन बनके रेडी हो गई है। लेस के छोटे से टुकड़े के साथ बनाएँगे एक बहुत ही प्यारी आइटम। इसके लिए लेस लेनी है और यहाँ से ये राउंड सर्कल में कट कर लेना है। दो पीस कट करने हैं। इसके बाद अब पतला रिबन लेना है। रिबन को ऐसे रखेंगे सेंटर में और इसके साथ सिल देंगे। सिलने के बाद दो तीन नोट लगा के यहाँ पर सेट कर लेना है। अब दूसरा पीस इसके ऊपर ऐसे रखना है दोनों को बराबर करके और इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। जो भी हमारा यहाँ पर डिज़ाइन है उसके ऊपर सिलाई लगाते जाना है। पूरे जो डिज़ाइन है वो इस तरह कवर कर देने हैं सिलाई लगा के। अब देखिए ये हमारा पूरा कवर हो गया है। लास्ट में हमें यहाँ पर दो तीन स्टिचेस दे के नोट लगा देनी है, एक्स्ट्रा धागा कट कर लेना है। और ये देखिए हमारा एक सुंदर सा इसकी लटकन भी बना सकते हैं और बुक मार्क बन गया है ये। अगर आपके पास भी इस तरह की कोई लेस है, इससे बनाएँगे एक बहुत ही सुंदर सा फ्लावर। यहाँ पर डबल धागा ले लेना है नीडल में और इस तरह से किनारे से सिलाई लगानी है, छोटे छोटे स्टिचेस लगाने हैं और पूरी लेस को कवर कर लेना है यहाँ पर। और ये सारा कवर हो गया है। अब यहाँ से धागे को खींच देना है। ये सारे गैदर्स आगे हैं। अब दोनों साइडों को ऐसे पकड़ना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो ये छोटे छोटे स्टिचेस यहाँ पर लगाने हैं और सिलाई लगा देनी है। यहाँ मशीन से भी सिलाई लगा सकते हैं और ये सिलाई लग गई है। अब दो तीन नोट लगा के यहाँ पर इसे बंद कर देना है जिससे ये खुले ना। अब कटिंग करने के बाद ये फ्लावर हमारा रेडी हो गया है। इसके बाद यहाँ पर कोई बटन लगा देंगे और ये देखिए हमारा एक फ्लावर बन के रेडी हो गया है।